हे गाई वेलकम बैक तो माई चानल और आज हम लोग सीखने वाले हैं पाउटी लिप्स कैसे करें तो इसके कुछ स्टेप्स हैं उन स्टेप्स को हम फॉलो करेंगी स्टेप वन लिप्स को एक्सपोलियेट करें लिप्स को मुलायम और स्मूद बनाने के लिप्स क्रब का अप हमेशा फुलर दिखाई देते हैं इस वज़े से हमें लिप्स को ज्यादा मुश्राइज करना चाहिए मैंने हाँ ब्लू हेवन यूज किया है ब्लू हेवन लिप्स को कंटोर करेंगे और कंटोर करने के लिए ब्रॉंजर ये काउंटर पाउडर करके होंटों के चारोल हलका काउंटर करें निशले होट के नीचे और उपर कंटोर करने से होट का आकार उभर कर आता है यू कन सी अपने होटों के प्राकरतिक आकार नेक्स स्टेप में लाइनर लगाए ऐसा लिप लाइनर चुने जो आपकी लिप्स्टिक से मेल खाता हो या उससे एक शीड गहरा हो ताकि definition मिले, खासकर टूपिड बो उपर वाले होट के बीच का हिस्सा और निशली होट फोकस करें, जैसे आपकी जो लिप्स हैं, वो फुलर दिखाई दे, और पाउटी लुक बहुत अच्छा सके, मैंने यहाँ पर एक डाउन कलर की, डाउन कलर की लिप्स्टिक लेकिन दॉप्योग करने से पाउटी लुक मिलता है, इसलिए मैंने यहाँ एक मैट लिप्स्टिक भी उज़ की है और उसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, वो ने सेंटर में हाइलाइट करने का, मैं युज दूज मैट लिप्स्टिक करने के बाद जो नेक्स्ट पर लगा लेना है और उसके बार लिप्स को अपने निशले होट के सेंटर में हलका शेड उपर होट पे हलका सा शेड थोड़ी हाइल लगाएं इससे गहराई और फॉल्नेस का इरुमनेजन बहुत अच्छा मिलता है इल्हुत निशले बहुत अचा सी क्या कि अच्छा सी का शुल अच्का मिलता है जगा शुले आफ रहजाएं रहाई है रधार कोो फोड़ी है